हे दोस्तों, इस वीडियो में हम 10 ऐसे सुपर क्वालिटीज के बारे में जानेंगे जो एजेंट को सक्सेसफुल बनाता है प्रॉपर्टी खरीदने में या फिर बेचने में। जिनमें से पहला है लिसन सिलेक्टिवली, लिसन केयरफुली। अच्छे से सुनो, गौर से सुनो वो कस्टमर क्या कहना चाहता है, क्योंकि कम्युनिकेशन मतलब बोलना नहीं है, सुनना है, वो भी बारीकी से सुनो वो क्या कहना चाहते हैं, उन्हें क्या चाहिए, उनके बात पे, उनके आइडियाज पे एग्री करो, हमेशा एग्री करो। वो जो कहना चाहते हैं उसे सुनो, गौर से सुनो। अगर वो कस्टमर आपको कुछ इमोशनल स्टोरी सुनाता है तो उसमें और ज्यादा इमोशन मत डालो, उसे फैक्ट से हैंडल करो जिससे वो थोड़ा हैप्पी फील कर पाए, वो सैडनेस से बाहर आ पाए, जिससे आपको फायदा होगा। उन्हें क्वेश्चन करो, तरह तरह के क्वेश्चन करो, उस प्रॉपर्टी को लेके, उस इंसान को लेके, पर्सनल क्वेश्चन भी करो कि आप कितना कमाते हो, कहाँ रहते हो, ये सब क्वेश्चन करो। घबराना नहीं पर्सनल क्वेश्चन करने से, क्योंकि वहां आपको कुछ हिडन इंफॉर्मेशन मिल सकता है जो आपको हेल्प कर सकता है सेल को जल्दी से जल्दी क्लोज करने में। और हाँ, क्वेश्चन पे क्वेश्चन मत पूछना, उन्हें आंसर देने का थोड़ा टाइम देना। जैसे आप पूछते हो कि आप क्या करते हो एंड then आप पूछते हो आप कहाँ रहते हो। अरे भाई, आप इंटरव्यू नहीं ले रहे हो, आप उन्हें हेल्प कर रहे हो, आप अपना सर्विस उन्हें ऑफर कर रहे हो, तो उन्हें थोड़ा टाइम दो एक्सप्लेन करने के लिए। क्वेश्चन पे क्वेश्चन मत पूछो, उन्हें आंसर देने का टाइम दो। जानो, प्राइस, प्रॉपर्टी का प्राइस एक रुकावट नहीं है। अगर आप उन्हें सही चीज ऑफर कर पाते हो, सही चीज दिखा पाते हो, तो वो मान जाएंगे। पैसा का इंतजाम वो कहीं से भी कर लेंगे। प्राइस को ब्लॉक मत मानो, उन्हें जस्ट वैल्यू दिखाओ और आप प्रॉपर्टी को सेल कर दोगे। And put some pressure on the customer. हमेशा अपने कस्टमर के ऊपर थोड़ा थोड़ा प्रेशर जरूर डालना, जो कि एवरेज एजेंट नहीं करता। एक एवरेज एजेंट समझता है कि अगर मैं अपने कस्टमर के साथ अच्छा बिहेव करूंगा, अच्छा व्यवहार करूंगा, तो वो लोग मान जाएंगे और मुझसे प्रॉपर्टी खरीद लेंगे। नहीं दोस्त, ऐसा नहीं होता। जब तक आप उनसे पूछोगे नहीं तब तक वो नहीं खरीदेंगे। रिसर्च कहता है कि आपको मिनिमम 5 बार पूछना होगा तभी वो लोग खरीदेंगे। पहली बार में वो ना बोलेंगे, देन ना बोलेंगे, फिर मे बी बोलेंगे एंड देन वो जाके यस बोलेंगे। आपको पूछते रहना चाहिए एटलीस्ट 5 बार। आपको यह मंत्र अपने अंदर इंस्टॉल कर लेना चाहिए, I have to get it done, no other option. मुझे ये करना ही होगा और कोई चारा नहीं है। आपके फॉर्मूला फॉलो करना होगा at the time of sale, selling के टाइम, तभी काम बनेगा। थोड़ा थोड़ा प्रेशर जरूर डालना, 5 बार, मिनिमम 5 बार पूछना, तभी वो खरीदेंगे। और ये विश्वास करना कि सेलिंग एक अच्छा चीज है, इससे लोगों को फायदा मिलता है। सेलिंग मतलब मैनिपुलेशन नहीं है, सेलिंग मतलब अपने सर्विस को ऑफर करना है जिससे हर एक को फायदा होगा उन्हें सही चीज ढूंढने में। तो सेलिंग को एक अच्छा चीज मानो, दिल से अच्छा चीज मानो, तभी आप सफल हो पाओगे। एंड लास्टली खुद को प्रिपेयर करो, सारे क्लोजिंग टेक्निक्स को सीखो जिससे आप सही टाइम पे सही क्वेश्चन का आंसर दे पाओ। आप हड़बड़ा मत जाओ, आप सही से उनके क्वेश्चन के आंसर दे पाओ। अगर आप ये सेल्स सीरीज फॉलो कर रहे हो तो आपको शायद पता लग गया होगा कि कैसे कस्टमर ऑब्जेक्शन को हैंडल करना है, कैसे उन्हें मनाना है, कैसे नेगोशिएट करना है, और आगे भी आपको पता लगेगा। तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो ऐसे इंटरेस्टिंग सेलिंग टेक्निक जानने के लिए। तो सिंपली स्माइल करो और सुनो, एग्री करो, उनसे एग्री करो, क्वेश्चन करो, जानो उनका सैलरी क्या है, कुछ हिडन पर्सनल इंफॉर्मेशन ढूंढ निकालो, मिनिमम 5 बार पूछो और ये जानो कि सेलिंग एक अच्छा चीज है, इससे लोगों को हेल्प मिलता है। तो ये है क्वालिटी एक सक्सेसफुल real estate agent का। अगर आप इन सबको अपने अंदर इंस्टॉल कर लेते हो तो सक्सेस पाने से आपका कोई भी नहीं रोक पाएगा, आपका प्रॉपर्टी जरूर बिकेगा। So good luck, happy selling दोस्तों।